नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जारकन के अंदर जो बहन बेटी स्वालंबन यूजना यहाँ पे चालू किया गया है इसके अंदर कौन-कौन सा आपको डॉक्मेंट लगेगा और साथ में पैसा आपको कब मिलने वाला है ठीक है आप आवेदन कैसे करोगे कब तक आप आवेदन कर पाओगे इसका लास्ट डिट के आवेदन करने का आवेदन ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा एकक करके मैं सारे बातों को मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ तो मेरे भाई ठीक है, यहाँ पर document का सबसे पहले बात कर लेते हैं, document के अंदर क्या क्या लगेगा तो यहाँ पर आवेदिका का मतदाता पहचान पत्र पहचान पत्र इंदसिंस की बोडर आईडी काड होना चाहिए ठीक है, जो भी महिला का मतलब है 100% चाहिए ही चाहिए ठीक है बाकी जिसके अंदर start field नहीं लगा हुआ है वो नहीं भी है तो भी चलेगा ठीक है तो भाई सबसे पहला तो आविदिका यानि की महिला का यहां पे voter ID कार्ड होना चाहिए दूसरा अधार कार्ड होना चाहिए तिसरा परिवार का रासन क परिवार के अंदर जिस भी महिला का आविदन करना है उनका भी नाम सामिल होना चाहिए ठीक है अब इतना हो जाने के बाद भाई रंगीन पासपोर्ट साइज का फोटो तो मस्ट होगा ही होना चाहिए ठीक है उसके बाद देखे एक इसके अलावा एक और requirement यहां पे होता ह जो कि है भाई अधार linked bank खाता अब अधार linked bank खाता कहने का मतलब है कि आपका एक bank खाता होना चाहिए महिला के नाम से एक bank खाता होना चाहिए ठीक है और वो bank खाता जो है वो अधार seeded होना चाहिए अधार seeded और अधार link में आंतर होता है अधार link आप किसी भी bank में करवा स सकते हो लेकिन अधार सीडिंग जो है वो केवल एक ही खाता के अंदर होता है जैसे माल लेजिए कि जिस भी महिला का यहां पर आवेदन किया जा रहा है ठीक है जो भी महिला को यहां पर बहन बेटी स्वालंबन युजना के तहत पैसा मिलने वाला है उसका माल लेते हैं तीन एक बैंक ऑफ इंडिया में है एक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में है और एक आपका बैंक ऑफ बरुद्दा में है ठीक है तो देखो तीनों बैंक के अंदर इनका जो है वो अधार लिंक हो सकता है लेकिन एक ही बैंक के अंदर इनका अधार सीडिंग हो सकता है अधार सीड सरकार का यहां पे छातिवरती का पैसा हो गया हो या पीम किसान का पैसा हो गया हो ठीक है या गैस सबसीडी का जो पैसा आता हो कहने का मतलब सरकारी पैसा ठीक है सरकारी पैसा उसी में ट्रांसपर होता है जिसमें अधार सीडिड होता है ठीक है तो यह करवाना भी काफी असा इतना हो जाने के बाद अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि आवेधन कैसे होगा ओनलाइन होगा या फिर आफलाइन होगा ठीक है तो यहाँ पे आवेधन की रिगार्डिंग यहाँ पे आप देख सकते हो संकल पत्र जारी किया गया है जो कि जारगन के अंदर महिला और बाल बिकास मंत्री है इनके द्वारा यह संकल पत्र जारी किया गया है अब इनके द्वारा यह संकल पत्र में बताया गया है कि यह ऑनलाइन होगा या फिर आफलाइन होगा तो यह भी मैं आपको बता देता हूँ ठीक है अब यहाँ पे आप गौर करोगे मेरे भाई तो मैं यह इसका आवेदन की आफ। है। बासी कर सकते हैं जब一次 करद सकते हो। यह भी पतायागा है। भविस में इसका पोर्टल को online विक्सित किया जाएगा, ठीक है, यहां पर देखे, भविस में वेव पोर्टल विक्सित होने की सिती में, आविदनों की प्रापतियम स्विकर्टी ओनलाइन ही की जाएगे, ठीक है, लेकिन ये भविस की बात है, फिलाल ये भविस की गर्म में लेकिन मेरे भाई वरतमान में ये बताया जा रहा है कि ये आफलाइन यहाँ पर आविदन किया जाएगा और दो स्टेजिस में इसका वेरिफाय होता है ठीक है अगर आप ग्रामिन छितर में हैं ग्रामिन छितर की कोई महिला ये आविदन कर रही है तो भाई जो अंचल अधि अधिकारी और दो अधिकारी देखे प्रखंड विकास पदादिकारी और एक अंचल अधिकारी ठीक है तो जो प्रखंड विकास पदादिकारी हैं ब्लॉक डेवलप्मेंट आफिसर ठीक है प्रखंड विकास पदादिकारी यानि ब्लॉक डेवलप्मेंट आफिसर ठीक है जो वीडियो होते हैं वो verify करेंगे और दूसरी बात जो सहर के अंदर महिलाएं होती हैं वो अगर आवेदन करती हैं तो उनका verification कोन करता है तो उनका verification अंचल अधिकारी करता है यानि CEO करता है सरकल officer करता है ठीक है अब भाई जो circle officer होते हैं वो JPSC के तुरू बनते हैं और यहा आविधन होगा ये भी आप सुन लो देखो यहां पर अभी क्या है कि अभी कैम्प लगाने की बात चल रही है गाउगाउगां के अंदर कैम्प लगाने की यूजना चलाई जा रही है ठीक है वहाँ पर यदि आपका सरकार आपके द्वार कारिकरम के तहते आपके गाउं के अंदर camp लगाय जा रहा है तो आप जाकर कि आप आविधन कर लिजिएगा एक दिन के अंदर ही सारा काम हो जाता है मैंने खुद अपनी दादी का करवाया मेरे भाई एक दिन के अंदर ही हमारी दादी का जो पेंसन है वो approved कर दिया गया आविधन कर दिया गया आविधन होने के बाद approved भी कर दिया गया तो आप सरकार आपके द्वार कारिकरम के तहद अगर camp लगाय जा रहा है तो आप आगे आगे जाएगा फटाफट जो है वो आपका काम बन जाएगा ठीक है अगर camp नहीं लग रहा है तो पौटेक जहरकन के अंदर जितने भी zilay है दोस्तों जिले के अंदर जितने भी block है पौटेक ब्लॉक के अंदर जितने भी Panchaid पंचायद के अंदर मेरे भाई पंचायद के अंदर जो है वो यहाँ पर पंचायद सिवक आते हैं उनसे भी जा करके आप अपना आवЕधन को जमा कर सकते हो जिसमें अपना आधार कार्ट का फोटोपी, वोटर इडी कार्ट का फोटोपी रंगीन पासपुर्ट साथ फोटो और साके बैंक पास्बुक का फोटोपी जमा करके तो देखो सरकार आपके द्वार कारिकरम आ रहा है तो वहां से भी आप करवा सकते हो या फिर आपके पंचायत भवन में कोई computer operator वटते हैं तो वहां से भी आप काम करवा सकते हो लेकान यहां पे offline ही फिलाल आविदन हो रहा है online इसका फिलाल कोई procedure नहीं है लेकिन भवीज़ में यह हो सकता है ठीक है online आविदन किया जाएगा देखे बवीज़ में यहां पर online आविदन की बात की गई है ठीक है तो मैंने यह भी आपको बता दिया अब देखे एक बात मैं आपको और यहां पर बताना चाहता हूं कि यहां पर कितने आयू की महिला यह आविदन कर पा आईू के बीज की जो महला है वो आविदन कर सकती है जहरकंड की वासी होना चाहिए ठीक है अधार लिंक्ट सिंगल बैंक खाता होना चाहिए ठीक है यह भी बता दिया गया है बाकि तो मैंने आपको अलड़ी बता दिया कि क्या क्या लगेगा ठीक है बाकि 21 से लेकर के 50 वर् सकते हो बाकि एक बात मैं आपको और क्लियर करना चाहता हूं कि पैसा कब मिलेगा ठीक है जैसा कि हमारे भूतपुर मुखी मंतरी चमपाई सोरें जी जो है जो कि आप समझ सकते हो मेरे भाई अभी जो है उनसे त्याग पतर ले लिया गया और फिलाल हमारे हेमन सोरें जो है इनको मुखी मंतरी का पत मिलने वाला है ठीक है तो चमपाई सोरें जी के द्वारा ये अनॉंस किया गया था कि अगस्त माह से जो है वो इनका पैसा मिलना चालू हो जाएगा तो जो भी मुखी मंतरी बहन बेटी सौलमवन योजना का आवेदन यहां पे जुलाई महने के अंदर कर देता है ठीक है जुलाई महने के अंदर जिनका भी हो जाता है और जिनका वेरिफाय हो जाता है उनका पैसा मेरे भाई यहां पे अगस्त के माह से चालू हो जाएगा अगस्त माह से उनका पैसा जो है खाते में सीधे डिलीवर कर दिया ठीक है तो देखो आल्मोस्ट मैंने आपको सब कुछ जानकारी दे दिया है किसी भी प्रकार के कोई भी प्रस्ण होता है queries होता है dot होता है तो मेरे बाई comment box में पूछ सकते हो आप आपकी मिलते हैं अगले वीडियो में वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद